नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सरकारी स्कूलों के शिक्षकों को अब ऑनलाइन हाजिरी पर ही मिलेगा वेतन। Jharkhand के सरकारी विद्यालयों के शिक्षक अब केवल बायोमेट्रिक उपस्थिति ही बना पाएंगे। इस माह से इसे अनिवार्य कर दिया गया है। Jharkhand शिक्षा परियोजना द्वारा इस संबंध में दिशा निर्देश जारी किया गया है। जिला शिक्षा पदाधिकारी व जिला शिक्षा अधीक्षक को भेजे गए पत्र में कहा गया है कि ई विद्यावाहिनी पोर्टल को अपडेट किया गया है। पोर्टल से अब शिक्षकों के मैनुअल उपस्थिति बनाने का विकल्प समाप्त कर दिया गया है। अब केवल ऑनलाइन उपस्थिति ही दर्ज होगा। शिक्षक के साथ साथ विद्यालय के कर्मचारी के लिए भी इसे अनिवार्य कर दिया गया है। बता दें, अप्रैल से वेतन का भुगतान ऑनलाइन उपस्थिति के आधार पर ही होगा। अब ई विद्यावाहिनी के नए वर्जन में जियो लोकेशन का दायरा विद्यालय के जियो कोऑर्डिनेट्स से 100 मीटर के अंदर कर दिया गया है। पहले यह दायरा 300 मीटर था। उपस्थिति को लेकर जारी निर्देश सभी कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय, Jharkhand बालिका आवासीय विद्यालय व नेताजी सुभाष चंद्र बोस आवासीय विद्यालय के शिक्षक व कर्मी पर भी प्रभावी होगा। सरकारी विद्यालय के साथ साथ सरकारी सहायता प्राप्त विद्यालय के शिक्षक व कर्मी को भी ऑनलाइन उपस्थिति के लिए ई विद्यावाहिनी पोर्टल पर अपना पंजीयन कराने को कहा गया है। मौसम विभाग के अनुसार Jharkhand में लोगों को गर्मी से कुछ हद तक राहत मिलने वाली है। शनिवार 15 अप्रैल 2023 को राज्य में आंशिक बादल छाए रह सकते हैं और मौसम भी शुष्क रहेगा। बादल छाए रहने से गर्मी से लोगों को राहत मिलने की संभावना है। वहीं 16 अप्रैल से राज्य के कुछ इलाकों में गर्जन के साथ हल्की बारिश की संभावना जताई गई है। मौसम केंद्र Ranchi के मुताबिक बढ़ते तापमान के बीच शनिवार से लोगों को कुछ राहत मिलने वाली है। शनिवार 15 अप्रैल 2023 को राज्य में आंशिक बादल छाए रह सकते हैं, मौसम शुष्क रहेगा। वहीं 16 और 17 अप्रैल को राज्य में कहीं कहीं गर्जन के साथ हल्की बारिश भी होगी। 16 अप्रैल को राज्य के उत्तर पश्चिमी भाग पलामू, गढ़वा, चतरा, कोडरमा, लातेहार और लोहरदगा में कहीं कहीं गर्जन के साथ हल्की बारिश हो सकती है। वहीं 17 अप्रैल को राज्य के दक्षिणी भाग, पूर्वी और पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां और सिमडेगा में कहीं कहीं गर्जन के साथ हल्की बारिश हो सकती है। सीएम Hemant ने ऊर्जा विभाग को दिए निर्देश, किसी हाल में न हो बिजली कटौती। राज्य में गर्मी के कारण बिजली की मांग में बढ़ोतरी हो रही है, इसकी वजह से लोड शेडिंग की नौबत आ रही थी। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने इसे गंभीरता से लिया है। उन्होंने शुक्रवार को ऊर्जा विभाग के अपर मुख्य सचिव अविनाश कुमार से बातचीत कर बिजली की अद्यतन स्थिति की पूरी जानकारी ली। अपर मुख्य सचिव ने मुख्यमंत्री को जानकारी दी है कि बिजली की मांग बढ़ गई है, इसकी वजह से राज्य भर में 300 से 400 मेगावाट तक अतिरिक्त बिजली की आवश्यकता है। आपूर्ति को सुचारू रखने के लिए हर संभव प्रयास किए जा रहे हैं। लोड शेडिंग की भी नौबत आ रही है। मुख्यमंत्री ने निर्देश दिया है कि बिजली की मांग बढ़ी है तो इसकी व्यवस्था की जाए, बाहर से बिजली लेकर राज्य में आपूर्ति करे। अगले तीन महीने की योजना बनाकर 600 मेगावाट अतिरिक्त बिजली की व्यवस्था करे, इसमें राशि की कमी आड़े नहीं आएगी।
दवाओं और टीकों की बर्बादी रोकने को लेकर स्वास्थ्य विभाग गंभीर। दवाओं और टीकों की बर्बादी रोकने को लेकर Jharkhand का स्वास्थ्य विभाग गंभीर है। इस कारण सभी सिविल सर्जन को दवाओं का टास्क, टीकों की उपलब्धता और बचे हुए टास्क की जानकारी 30 अप्रैल तक डीवीडीएमएस पोर्टल पर अपलोड करने का निर्देश दिया गया। बता दें, Jharkhand के अपर मुख्य सचिव स्वास्थ्य ने राज्य के सभी सिविल सर्जन को वर्ष 2022-23 में दवाओं, टीकों की उपलब्धता, उपयोगिता और वित्तीय वर्ष के अंत में बचे स्टॉक की पूरी जानकारी मांगी है। अपर मुख्य सचिव ने 30 अप्रैल तक रिपोर्ट स्वास्थ्य मुख्यालय को भेजने और भारत सरकार की पोर्टल डीवीडीएमएस पर अपलोड करने को कहा है। स्वास्थ्य विभाग के वरिष्ठ अधिकारियों को समीक्षा बैठक के दौरान लगातार यह जानकारी अलग अलग माध्यमों से मिल रही थी कि राज्य के कई जिलों में अवस्थित राजकीय चिकित्सा संस्थान के द्वारा कई जिलों में दवाओं और टीकों की प्राप्ति, उसके उपयोग और निष्प्रयोग में लापरवाही बरती जा रही है। सांसद संजय ने यूट्यूब चैनलों को मान्यता देने की मांग की। केंद्रीय सूचना प्रसारण, खेलकूद एवं युवा मामलों के मंत्री अनुराग ठाकुर से मुलाकात कर Ranchi सांसद संजय सेठ ने यूट्यूब चैनल की मान्यता के अलावे पत्रकारों के स्वास्थ्य बीमा देने की मांग की है। बता दें, सांसद संजय सेठ ने नई दिल्ली में केंद्रीय सूचना प्रसार, खेलकूद एवं युवा मामलों के मंत्री अनुराग ठाकुर से मुलाकात कर पत्रकारों के लिए केंद्रीयकृत जीवन बीमा मुहैया कराने की मांग की है। वहीं केंद्रीय मंत्री को सौंपे गए ज्ञापन में Ranchi सांसद संजय सेठ ने डीडी चैनल को सर्वव्यापी बनाने का आग्रह किया है। उन्होंने कहा है कि आज़ादी के अमृत काल में Jharkhand दूरदर्शन के द्वारा राज्य के स्वतंत्रता सेनानियों, वीर बलिदानों सहित सामाजिक क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान देने वाले व्यक्तित्व के जीवन की पटकथा का प्रसारण क्षेत्रीय भाषा में होना चाहिए, ताकि लोग अपने राज्य की पहचान विभूतियों के वीरगाथा से अवगत हो सके। Jharkhand में कोरोना संक्रमितों की संख्या बढ़ी, 24 घंटे में 30 नए केस। Jharkhand में कोरोना जांच बढ़ते ही बड़ी संख्या में संक्रमित मरीज मिलने लगे हैं। पिछले 24 घंटे में 30 नए संक्रमित मिले हैं, जबकि 22 लोग कोरोना से ठीक हुए हैं। बता दें, Jharkhand में कोरोना वायरस से संक्रमित मरीजों की संख्या बढ़ती ही जा रही है। पिछले 24 घंटे में जैसे ही जांच की संख्या बढ़ी, 30 कोरोना पॉजिटिव मिल गए। सबसे अधिक 16 कोरोना संक्रमित Ranchi से मिले हैं, जबकि जमशेदपुर में सात नए संक्रमितों की पहचान हुई है। वहीं हजारीबाग में एक, कोडरमा में एक, लातेहार में दो, लोहरदगा में एक, रामगढ़ में एक और पश्चिमी सिंहभूम में एक नया केस मिला है। वर्तमान में राज्य के 24 में से 15 ऐसे जिले हैं जहां कोरोना के एक्टिव केस हैं। राहत की बात यह है कि इस दौरान 22 कोरोना संक्रमित मरीज ठीक भी हुए हैं। राज्य में अभी कोरोना के एक्टिव केस की संख्या 132 है। गर्मी के कारण कई पब्लिक स्कूलों ने बदला समय। भीषण गर्मी को देखते हुए पब्लिक स्कूलों ने समय में बदलाव करना शुरू कर दिया है। सोमवार से कई स्कूलों ने समय में बदलाव करते हुए दोपहर 12 बजे तक बच्चों की छुट्टी करने की घोषणा की है। संबंधित स्कूलों में सुबह पौने सात बजे या सात बजे से पढ़ाई शुरू हो जाएगी। बता दें, दिल्ली पब्लिक स्कूल धनबाद में नर्सरी से क्लास वन तक की कक्षाएं सुबह आठ बजे से साढ़े ग्यारह बजे तक चलेगी। वहीं दूसरी से बारहवीं तक की कक्षाएं सुबह सात बजे से साढ़े बारह बजे तक चलेगी।
वहीं डीएवी पब्लिक स्कूल कोयला नगर में भी छुट्टी का समय भी 12 बजे तक किया जा रहा है। संभावना है कि शनिवार को सूचना जारी की जाए। जे टेट परीक्षा पर जैक से हाई कोर्ट ने मांगा जवाब। Jharkhand शिक्षक पात्रता परीक्षा का आयोजन नहीं होने पर हाई कोर्ट ने जैक से जवाब मांगा है। जस्टिस राजेश शंकर की अदालत ने जैक को यह बताने को कहा है कि परीक्षा कब ली जाएगी। परीक्षा के आयोजन के लिए 20 से अधिक याचिकाओं पर सुनवाई करते हुए अदालत ने जैक को चार सप्ताह में जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया। इस संबंध में दाखिल याचिका में कहा गया है कि राज्य में वर्ष 2016 से जेटेट की परीक्षा नहीं ली जा रही है, जबकि राज्य में शिक्षकों की नियुक्ति होनी है। ऐसे में उक्त परीक्षा नहीं होने की वजह से कई अभ्यर्थी शिक्षक नियुक्ति में शामिल नहीं हो पाएंगे। अदालत को बताया गया है कि सरकार ने प्राथमिक विद्यालयों में सहायक आचार्य पद पर नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू कर रही है। दबंगों ने जमीन पर किया कब्जा, गिरिडीह से पैदल Ranchi पहुंचा परिवार। गिरिडीह से परिवार के साथ पैदल Ranchi पहुंचने वाले हरिलाल दास ने बताया है कि उनकी एक पॉइंट एक तीन एकड़ जमीन पर गांव के ही दबंगों ने कब्जा कर लिया है। अपनी जमीन को लेकर वे अधिकारियों से मिले, कोर्ट की शरण में भी गए, लेकिन आर्थिक तंगी की वजह से केस लड़ नहीं पा रहे। किसी भी प्रकार की कोई मदद हमें नहीं मिल पा रही। जमीन के सारे पेपर और वंशावली उनके पास है। उन्होंने गिरिडीह में अनशन भी किया है, डीसी से भी मुलाकात की है, लेकिन बात नहीं बन पाई। आखिरकार थक हार कर परिवार के साथ मुख्यमंत्री से मिलने गुहार लगाने पैदल ही निकल पड़े। मुख्यमंत्री को अपनी पीड़ा सुनाने पूरे परिवार के साथ गिरिडीह से Ranchi का सफर पैदल ही तय कर पहुंचे हैं। भाजपा का मोह नहीं छोड़ पा रहे सरजू राय। राजनीति में कुछ भी असंभव नहीं है। वक्त आने पर धुर विरोधी भी दोस्त बन जाते हैं और साथ चलने वाला प्रतिद्वंदी की श्रेणी में आ जाता है। वर्ष 2019 के विधानसभा चुनाव के पूर्व में Jharkhand में यह देखने को मिला। बता दें, भाजपा के कदावर नेता सरजू राय को पार्टी ने जब टिकट नहीं देने का फैसला लिया तो उन्होंने तत्काल अपना रास्ता अलग कर लिया। सबको चकित करते हुए वे तत्कालीन मुख्यमंत्री रघुवर दास के खिलाफ जमशेदपुर पूर्वी से चुनाव मैदान में बतौर निर्दलीय प्रत्याशी खड़े हो गए। माओवादी बंदी का असर, लंबी दूरी के वाहनों का परिचालन ठप। भाकपा माओवादी के बंद का पहले दिन शुक्रवार को जिले में मिला जुला असर रहा। लंबी दूरी की बसें नहीं चली, जिससे यात्रियों को परेशानी हुई। सरकारी बस स्टैंड में बसें खड़ी रही। दूसरे शहर में जाने के लिए यात्री स्टैंड पहुंचे, लेकिन यात्री बस नहीं चलने की बात सुनकर लौट गए। हालांकि छोटे वाहनों व कुछ बसों का परिचालन जारी रहा। दुकानें खुली रही। माओवादी बंदी को लेकर पुलिस सक्रिय रही और दिन भर गश्त लगाती रही। नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में बंद का असर देखने को मिला। बता दें, माओवादियों ने लवालौंग के नौडीहा में मारे गए पांच शीर्ष साथियों के खिलाफ दो दिन बंद किया है। माओवादियों ने उक्त मुठभेड़ को फर्जी मुठभेड़ बताया है। साथ ही बंदी का उल्लंघन करने वालों पर कड़ी कार्रवाई करने की चेतावनी दी है।
जून से शुरू होगा देवघर बासुकीनाथ फोर लेन का काम। केंद्रीय सड़क परिवहन व राजमार्ग मंत्रालय से Deoghar Basukinath four lane road का टेंडर फाइनल होने के बाद जमीन अधिग्रहण की प्रक्रिया तेजी से शुरू हो गई है। देवघर जिला अंतर्गत पड़ने वाले फोर लेन एरिया में फोर लेन रोड के लिए जमीन अधिग्रहण की प्रक्रिया करीब अस्सी फीसदी पूरी हो चुकी है। वहीं बासुकीनाथ एरिया में अधिग्रहण की प्रक्रिया अपेक्षाकृत धीमी है। विभागीय सूत्रों के अनुसार dumka जिला में मुआवजे के भुगतान की प्रक्रिया की दिशा में विभाग की ओर से नोटिस तो भेजा जा रहा है, लेकिन भुगतान की प्रक्रिया में तेजी नहीं दिख रही है, जबकि जून महीने तक फोर लेन का काम शुरू होना है। राज्य सरकार करने जा रही नियमावली में संशोधन, स्कूल इंटर कॉलेजों की मान्यता में बाधक नहीं बनेगा सीएनटी एसपीटी एक्ट। अब स्कूलों एवं इंटर कॉलेजों की प्रस्वीकृति में छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 तथा संताल परगना काश्तकारी अधिनियम उन्नीस सौ उनचास बाधक नहीं बनेगा। जिन क्षेत्रों में दोनों अधिनियम प्राविधान लागू है, वहां किसी स्कूल या इंटरमीडिएट कॉलेज के नियंत्रण में निर्धारित रकबा में जमीन है तो उसे मान्यता मिल जाएगी, चाहे उस जमीन का निबंधन नहीं हुआ हो। साथ ही अब स्कूलों एवं इंटरमीडिएट कॉलेजों के लिए आवश्यक जमीन का रकबा भी कम किया जा रहा है। राज्य सरकार इसे लेकर नियमावली में संशोधन करने जा रही है, जिसका प्रस्ताव स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने तैयार किया है। विपक्षी एकता की मुहिम में नीतीश कुमार का साथ देगा झामुमो। लोकसभा चुनाव में भाजपा विरोधी दलों को एक मंच पर लाने की कवायद चल रही है। इस मुहिम में सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा भी साथ देगा। झामुमो ने इस प्रयास में जुटे बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की प्रशंसा की है। वरिष्ठ नेता विनोद पांडे ने कहा है कि नीतीश कुमार ने फिलहाल झामुमो के शीर्ष नेतृत्व से मिलने की इच्छा नहीं जताई है। अगर उनकी ओर से इस संबंध में कोई भी संदेश आता है तो झामुमो इस पहल का स्वागत करेगा। झामुमो देश में विपक्षी एकता की मुहिम के साथ है। लोकसभा चुनाव के पूर्व अगर इसे लेकर सर्वसम्मति बन जाती है तो यह देश के लिए हितकर होगा। न्यू गिरिडीह Ranchi के बीच 17 अप्रैल से चलेगी intercity express. New Giridih Ranchi के बीच इंटरसिटी एक्सप्रेस 17 अप्रैल से चलेगी। ट्रेन को न्यू गिरिडीह स्टेशन से हरी झंडी दिखाकर रवाना किया जाएगा। रेलवे बोर्ड के संयुक्त निदेशक विवेक कुमार सिन्हा के हस्ताक्षर से इससे संबंधित सर्कुलर जारी किया गया है। यह ट्रेन न्यू गिरिडीह स्टेशन से चलकर धनवार, कोडरमा, हजारीबाग टाउन, बरकाकाना, मेसरा व टाटी सिलवे होते हुए Ranchi पहुंचेगी। डीआरयूसीसी सदस्य अरुण जोशी ने नई ट्रेन चलाने के लिए रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव, सांसद अन्नपूर्णा देवी और सांसद समीर उरांव के प्रति आभार प्रकट किया है। धन्यवाद।